बार फिरेंट्स नहीं पूल। कि अगर्श को साहता के लिए पूछ लेना, कौह अगर किसी विपत्ती में है तो सब्रक्राफिट लेस हैं। प्रॉफिटलेस सर्विस में कभी अपना स्वार्थ नहीं देखा जाता है, कभी भी अपना हिद नहीं देखा जाता है, बस यह यह फीलिंग है जिसको निभा दिया जाता है, तो आज हम बात करेंगे कि प्रॉफिटलेस सर्विस को कैसे बढ़ावा दिया जाए और लोगों को कैसे encourage किया जा जाएं कि और लोगों की मदद कर सकें friends अक्सर ऐसा होता है कि हम कहीं सफर में जा रहे हैं या कहीं रायस्ते में जा रहे हैं голосुण तो हमें बहुत से लोग दिखते हैं जो की मिलब मड़दाना चाहते हैं हम सबकी मधद तो नहीं कर सकते हैं हम अपनी capacity के साब से इनकी मदद कर सकते हैं, जितने की हम गर लगते हैं, तो आप खुद मैसूस करेंगे, अगर आपने का भी किसी की मदद की होगी, तो आप महसूस करेंगे, एक अच्छी feeling मनमे आती है, यहां हम ने किसी की मदद की दी, तो profitless service के क्या फैदे हो सकते हैं जब हम profitless service करते हैं तो हम उसमें अपना फैदा देद होते हैं लेकिन जब हम वो कर देते हैं तो होता यह है कि आने वाले time में उसका refund हमें जरूर मिलता है कभी ना कभी हम भी किसी विपत्य में पसेंगे तो कोई हमारी मदद करने के लिए जरूर आएगा यह होता है तो निसार्थ सेवा भाव हमारे मन में कैसे आये इसको हम जानना चाहते हैं अच्छे सब्सक्राइब हम अपने भजपन से शुरू करेंगे तब यह विक्सित है जैसे कि अब हम स्कूल में हूँ तो मिल बार परके खाना गाएं यह भी एक सर्विस है इसके आपस में प्यार बढ़ता है दोस्ती बढ़ती है जब हम कॉलेज लाइफ में जाएं तो कभी किसी को बुक्स की ज़रूरत है तो उसको बुक्स पढ़ने के लिए दे दिया अपनी जो पुरानी बुक्स है हम नहीं पढ़ते हैं और कोई गरीब है उसके पास किताबे घरेने के लिए बैसे नहीं तो उसको अपनी बुक्स दे दिया यही सब प्रॉफिटले सर्विस ह हो जाती है। अगर हम कहीं थोड़ा सा कई इंकम कर रहे हैं तो हम पैसों से भी किसी की मदद कर सकते हैं। एक बहुत ही महां इनसान ने बोला था कि मदद करने से आपके छोटे नहीं हो जाते हैं बलकि आपका कद्व और बढ़ जाता है। तो इसे हमें ज़रूर यार रखना है कि जब हम किसी की मदद करेंगे तो हमें भले ही जुखना पड़ेगा उसकी मदद करने के लेकिन हम जब उसके सामें जुखेंगे तो उसकी नजर में हमारा कड़ बढ़ जा जाएगा तो आज से आपके भी कोशिश करिए कि महीने में एक बार किसी ना किसी की मदद जरूर करिए और एक जानवर को चाहे वो गाएं हो या बिली हो या कोई डॉग हो दे रहो तो उसको अब खाना जरूर ठिलाएगे इससे होता क्या है कि जानवरों को हम बोजन कराते हैं तो जो एक पॉस्टिव वेव होती है वो यह सब देखती है और आगे चलके हमारी मदद करती जानवर कभी आप से नहीं बोलेंगे कि वो होती है या उनको प्यास लगी है बट कि हमारा फर्ज बनता है कि हम उनके लिए उनके लिए पानी रखना गाएं को रोटी देना कुत्ते को ब्रड वगेरा देना बिली को दूद रख देना यह सब प्रॉफिट लेस सर्विस है सर्दियों में गरीबों को कुछ उनी कपड़े बाढ़ देना चोटे बच्चों को खाना बाढ़ देना किताबे बाढ़ दे जाना यह सब एक प्रॉफिट लेस सर्विस है इससे करने से एक हैपीनेस की फीलिंग आती है स्टिस्टिस्ट्शन मिलता है तो हम भी कोशिट करें कि महिने में कम से कम एक आदमी की मदद जरूर करें और जानवरों का ख्याल रखते हैं क्योंकि वह बेजुबान हैं वह कभी अपना दर्द नहीं बता पाएंगे बड़ यह हमारी रिस्पॉंसबिल्टी क्योंकि हम एक दुनिया में रह रहे हैं हम ए आज से आप सभी भी कोशिश करिएगा किसी ने किसी की मदद करने की और जब आप ऐसा करें तो प्लीज आप अपना फोन सुच आफ कर ले मैंने बहुत देखा हैं लोग मदद तो करते हैं बट शो आफ के लिए अपने साथ फोन वगएरा ले जाते हैं फोटो पिज के एव शो आफ मत करें आपकी इच्छा है तो किसी की मदद कर दीजिए बट शो आफ मत कीजिए आप मदद मत कीजिए तो आज का एक छोटा सा वीडियो है मैं इसमें सिर्फ इतना ही कहना जाओंगा आकरी में कि मदद के लिए आप एक हांत आगे बढ़ाएंगे तो कोई आपकी म मुझे उम्मीद है आपको एक वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जो सब्स्राइब करें थैंक यू वेरी मैच